Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की '18th of August 2021 और देख लेते हैं Indian Express के editorial और Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो रहेगा ये Unity in Adversity. इस आर्टिकल में हम देखेंगे कि नागालैंड में अभी असेंबली में जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज थी उन सभी ने एक कोalition क्रिएट किया है और बोल दिया कि हम एक साथ मिलकर के सरकार चलाएंगे। That means opposition में कोई पार्टी ही नहीं होगी। तो जानेंगे क्या इसके नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं और वजह क्या है इसके पीछे। दूसरा, हम थोड़ी सी ब्रीफिंग लेंगे Reason to Remember. Fourteenth August को अब से अभी रिसेंटली अभी चौदह अगस्त गया है, तो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने ये कहा है कि हम पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे के तौर पे ऑब्जर्व करेंगे फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को। तो उसके क्या प्लस है क्या माइनस है वो जानेंगे। इसके अलावा फिर हम देखेंगे अफगानिस्तान से रिलेटेड दो आर्टिकल्स हैं, एक तो ये वाला और एक Idea पेज पे यहाँ पर। इन दोनों आर्टिकल्स में से कुछ पॉइंट्स निकालेंगे, बाकी और आर्टिकल्स हैं वो इतने इंपॉर्टेंट है नहीं। तो चलिए देखते हैं डिटेल में इन सभी आर्टिकल्स को। फर्स्ट आर्टिकल है Unity in Adversity. देखो नागालैंड है ना, अब वर्चुअली ऑपोजिशन मुक्त स्टेट बन गया है मंडे को। वजह क्योंकि वहाँ पर जो अपोजिशन पार्टी में अपोजिशन पार्टीज हैं जिनमें मेन है नागा पीपल्स फ्रंट, ओके, और जो रूलिंग पार्टी है जिस जिसका नाम है पीपल डेमोक्रेटिक अलायंस, और साथ में उसमें बीजेपी जो सेंट्रल गवर्नमेंट में भी रूलिंग पार्टी है। तो इन तीनों ने मिलकर के एक नागालैंड यूनाइटेड गवर्नमेंट के नाम से एक अपना खुद का ही एक सिस्टम तैयार कर लिया, एग्रीमेंट साइन कर लिया। तो ये जो नागालैंड यूनाइटेड गवर्नमेंट है इसका मेन पर्पज़ क्या है कि कैसे भी करके हम सरकार को या फिर जो सिस्टम है उसमें डिवीज़न को ख़त्म करके इस फुल सोल्यूशन की तरफ बढ़ें। क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है वहाँ पर कि जो सेपरेटिस्ट सेक्शन है जिसमें पर्टिकुलरली एक है N S C N I M, ठीक है, तो वो नागा जो नागालैंड का जो सेपरेटिस्ट ग्रुप है ना N S C N I M, उसकी डिमांड्स को साइड करते हुए और नागालैंड के लिए पीसफुल सोल्यूशन निकाला जाए, ठीक है। पर इसमें एक सवाल तो ये आ गया कि आप इस सेपरेटिस्ट ग्रुप को एक तरफ इग्नोर कर रहे हो और दूसरी तरफ पीसफुल सोल्यूशन लेकर के आ रहे हो, तो क्या ये चैलेंजिंग नहीं होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट अपने आप में निकल के आ रहा है। दूसरा कि आप स्टेट में अपोजिशन पार्टी को ही नहीं रख रहे हो और सारी पार्टीज मिलकर के एक कॉमन सरकार बना रही है, तो लेजिस्लेचर का जो मेन आइडिया है, हम पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की बात करते हैं, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की मेन थीम क्या है कि एग्जीक्यूटिव्स हैं वो रिस्पॉन्सिबल है लेजिस्लेचर के टुवर्ड्स। अब लेजिस्लेचर में कोई अपोजिशन पार्टी नहीं होगी, सारे ही एग्जीक्यूटिव हो जाएंगे, तो फिर अकाउंटेबिलिटी कौन फिक्स करेगा एग्जीक्यूटिव्स की कि एग्जीक्यूटिव सही कदम उठा रहे हैं कि गलत। तो ये कुछ प्रिंसिपल्स के ऊपर सवाल उठाया, इस प्रिंसिपल के बेसिस पे सवाल उठाया जा रहा है, ठीक है। जो नागालैंड यूनाइटेड गवर्नमेंट जो स्टैब्लिश हुई है, देखो इसको बहुत ज़्यादा प्रेज भी किया जा रहा है, बट सवाल क्या आ जाता है वो हमने अभी देखे कि एक तो पीसफुल डील की आप बात कर रहे हो, जहां पर आप जो N S C N I M जो कि लगातार अपनी तरफ से डिमांड कर रहा है कि एक सेपरेट इंडिपेंडेंट नागालिम करके एक स्टेट या फिर एक कंट्री की डिमांड तक कर लेते हैं वो लोग, ठीक है। तो उसमें मेन फोकस रहता है कि एक तो नागालैंड में जो नागा ट्राइब्स रहती हैं वो, साथ में जो आसपास के जो पड़ोसी टेरिटरीज़ हैं, जो नेबरहुड टेरिटरीज़ हैं, जैसे कि असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, ये तो तीन टेरिटरीज़ तो हो गई इंडिया में जो नागालैंड से अपनी बॉर्डर शेयर करती हैं, और चौथी हो गई यहाँ पर म्यांमार। तो बोले जहाँ जहाँ पर भी नागा ट्राइब्स रहती हैं उन सबको कंबाइन करके N S C N I M ये ग्रुप जो है ये एक सेपरेटिस्ट ग्रुप है जो कि ग्रेटर एक सेपरेट नागालिम, इंडिपेंडेंट नागालिम बनाने की अपनी मुहिम चला करके कंटिन्यू कर रहा है। तो ऐसे में ये जो अपोजिशन में पार्टीज़ हैं इनको इस N S C N I M का सपोर्ट भी है, तो क्या ये इंडिपेंडेंटली काम कर पाएंगी? दूसरा कि आप यहाँ पर लगातार एक चीज़ तो ध्यान रखो कि ये जो सेपरेटिस्ट ग्रुप है ये बिल्कुल भी इस चीज़ के लिए रेडी नहीं है कि वो अपने सेपरेट फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन को छोड़े, बिल्कुल भी तैयार नहीं है, एश्यू करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है, गिव अप करने के लिए बिल्कुल रेडी नहीं है। तो इन रिबेल्स को आप कैसे शांत करोगे? आपने अपना खुद का जो लेजिस्लेचर के अंदर जो मेंबर्स हैं उनको तो कन्विंस कर लिया। दूसरी तरफ अगर हम बात करें कि लेजिस्लेचर के अंदर जो इलेक्शन होते हैं तो सबसे बड़ी बात क्या होती है कि जो सरकार बनाती है, जो भी मेजोरिटी में पॉलिटिकल पार्टी आती है ज़्यादा सीटें जीत के, तो उनके अगेंस्ट में अपोजिशन पार्टी भी बैठती है। अब अपोजिशन ही वहाँ पर अगर एब्सेंट होगा तो फिर अकाउंटेबिलिटी कौन फिक्स करेगा? फिर तो वही बात, बिना कोई Discussion, बिना कोई डिबेट के लेजिस्लेशंस पास कर दिए जाएंगे और फिर उससे आप ये मैं ये कोशिश करोगे कि हाँ पब्लिक गुड आप डिलीवर करो, एक वेलफेयर स्टेट का काम कर सको। क्या ये पॉसिबल हो पाएगा? ये अपने आप में सवाल हैं बड़े, ठीक है। तो ये जो गवर्नमेंट बनाई जा रही है तो ऐसी सिचुएशन के अंदर ये हमें अकाउंटेबिलिटी या फिर जो डेमोक्रेटिक एथोज हैं वो डाइल्यूट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। पीस देखो, हम जानते हैं कि नॉन नेगोशिएबल गोल है, that means peace तो अल्टीमेट गोल होता ही है हर एक सोसाइटी का, हर एक सिस्टम का, हर एक कंट्री का। पर अकाउंटेबिलिटी आप कैसे इग्नोर कर सकते हो पीस के नाम पर, है ना? अकाउंटेबिलिटी फिक्स नहीं करोगे तो फिर वही चीज़ है कि नागालैंड में अभी तक का जितना भी पॉलिटिकल पार्टीज़ का रिकॉर्ड रहा है वो कोई अच्छा खासा नहीं रहा है, बहुत वीक परफॉर्मेंस रही है वहाँ पर रूलिंग पार्टीज़ की। तो उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए अगर ऑपोजिशन ही नहीं होगा तो फिर कैसे डेमोक्रेसी है कि नहीं? वैसे तो नागालैंड में नेक्स्ट इलेक्शन 2023 में होंगे, पर तब तक अभी तो दो साल बाकी हैं पूरे, तब तक क्या ये जो नागालैंड यूनाइटेड गवर्नमेंट है ये प्रॉपरली काम कर पाएगी? ये इस पर डाउट आता है, ठीक है। आगे चलते हैं, इस आर्टिकल को देखो। वैसे तो जो असेंबली फंक्शनिंग है, ठीक है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में लेजिस्लेचर की फंक्शनिंग है, उससे कनेक्ट कर पाएंगे आप। बाकी हाँ, एक चीज़ मैं बता दूं कि ये जो आर्टिकल्स हैं इनकी लिंकिंग किस आर्टिकल को आप GS paper one two three four किससे कर सकते हो, वो डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूँ, तो आप उसको पहले देख लिया करिए, ठीक है। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है Reason to Remember. देखो इस आर्टिकल को लिखा है श्याम शरण जी ने। शुरुआत होती है कि 14 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अपनी तरफ से एक डिक्लेरेशन दिया कि आगे से हम 14 अगस्त को पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे के तौर पे ऑब्जर्व करेंगे। इस चीज़ को वेलकम भी किया जा रहा है और दूसरी तरफ पॉलिटिकल पार्टीज जो अपोजिशन में बैठी हैं इंक्लूडिंग श्याम शरण जी खुद, ये ये कह रहे हैं कि यहाँ पर जो कमिंग इलेक्शंस हैं जिसमें यूपी इलेक्शन मेनली है, बोला वहाँ पर आप कम्युनल जो कलर है उसका यूज़ करके पॉलिटिक्स या पॉलिटिकल गेन इंश्योर करना चाहते हो, जो कि बहुत ही गलत हो जाएगा। ठीक है, देखो पाकिस्तान खुद इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करता है फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को, सिर्फ एक दिन के गैप के ऊपर दोनों कंट्रीज इंडिपेंडेंट होते हैं। पर होता क्या है कि जून 1947 में प्लान आ जाता है, माउंटबेटन प्लान जिसको हम बोलते हैं, जिसमें पार्टीशन का बिल्कुल क्लियर डिक्लेरेशन हो जाता है कि हाँ जी इंडिया और पाकिस्तान दो देशों में डिवीज़न होगा। अब इंडिया इंडिपेंडेंस के बाद में इंडिया अकेला नहीं रहने वाला है, नाम से दो देश होंगे और टेरिटरी तीन होंगी, जिनमें एक तो वेस्ट पाकिस्तान, एक इंडिया खुद और एक ईस्ट पाकिस्तान। ये इस तरीके से डिवीज़न करना था। अब उस डिवीज़न के बाद डिवीज़न के टाइम पे इतना ज़्यादा वायलेंट आउटब्रेक देखने को मिल रहा है कि जिसकी वजह से लाखों लोगों की जानें चली जाती हैं, लाखों लोग माइग्रेट करने पे मजबूर हो जाते हैं। एक मतलब वही चीज़ कि पाकिस्तान की तरफ से जो हिंदूज़ थे या नॉन मुस्लिम्स थे उनको इंडिया की तरफ माइग्रेट करना पड़ा और जो मुस्लिम्स थे उनको पाकिस्तान की तरफ माइग्रेट करना पड़ा। इसके बीच में कितना ज़्यादा केओस क्रिएट हुआ था वो चीज़ अगर आपको ऑब्जर्व करनी है तो सनी देओल की मूवी देख लो गदर, ठीक है, आइडिया लग जाएगा आपको पूरा कि कितने ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था वो लोग जिन्होंने फ्रीडम के लिए अपनी जान माल सब कुछ, मतलब वही अंग्रेज़ों का पूरा हर एक तरीके से प्रोटेस्ट किया कि हमें कैसे भी करके इंडिपेंडेंट हो रहा है। और इंडिपेंडेंस जब मिलने वाली थी तब ये पता पड़ा कि जिस देश के लिए हमने लड़ाई लड़ी वो देश की आज ये ज़मीन ही नहीं है। ठीक है, तो उन लोगों के साथ कितना धोखा हुआ होगा जो पंजाब और पाकिस्तान में, पंजाब और बंगाल में रहते हुए उस टाइम पे। ठीक है, तो एक तो ये चीज़ आ जाती है कि हम पाकिस्तान के इंडिपेंडेंस डे के दिन इस तरीके से कोई डे को ऑब्जर्व करते हैं, तो वैसे तो बोलने को तो बहुत गलत भी बोला जा सकता है कि पाकिस्तान के साथ में हमारे कैसे रिलेशन है, पाकिस्तान ने किस तरीके से हमारे साथ में इंडिया को डिफेम करने की पूरी कोशिशें की हैं। पर दूसरी तरफ ये भी तो देखो ना कि हम इस तरीके की ट्रेजेडीज़ को रिपीट ना होने दें, इसके लिए हम ऐसे फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को अगर ऑब्जर्व करते हैं तो वो कोई गलत चीज़ नहीं होगी, क्योंकि इस दिन जो कुछ भी जो खून खराबा हुआ था, जो ब्लड लेटिंग सिनेरियोज देखे गए थे पार्टीशन के टाइम पे, वो चीज़ें तो कम से कम हम रिपीट होने से रोक सकते हैं। तो ये ऑब्जर्वेशन के लिए इस तरीके का अगर कोई डे को आप रिकॉग्नाइज करते हो, कमेमोरेशन देते हो उस पर्टिकुलर डेट को, तो वो गलत नहीं है।
पर सवाल क्या आ जाता है कि आपने जो अनाउंसमेंट किया है वो किस बेसिस पे किया है। हमारे यहाँ पर इंडिया में देखो रिलीजन के नाम पे पहले ही बहुत ज़्यादा डिवीज़न है, ठीक है, जहाँ पर मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स, ठीक है, इनको लेकर के वैसे ही कितने सारे वायलेंट आउटब्रेक होते रहते हैं। जिसका लेटेस्ट एग्जांपल है कि बजरंग दल के कुछ लोगों ने मिलकर के अफसर अहमद करके एक रिक्शा पुलर को बहुत बुरे तरीके से मारा और उसकी बेटी दूर खड़ी खड़ी रो रही थी कि मेरे बाप को छोड़ दो। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये इंसिडेंट्स बार बार होते रहते हैं। तो ये जो पार्टीशन वाले दिन को आप अगर रिकॉग्नाइज कर रहे हो, उसके पीछे आपकी सोच क्या है? सोच ये है कि इस तरीके से हम दोबारा से इंडिया को डिवाइड नहीं होने देंगे, या फिर डिवीजन अगर मतलब हुआ है तो उस टाइम पे जो कुछ भी हमने लेसन लिए हैं कि हाँ पार्टीशन के टाइम पे कितनी जान माल का लॉस हुआ था हमें, कम से कम वो हम रिपीट ना होने दें। तो तो देखो ये जो रिमेम्बरेंस आप डे के फोर्टीन ऑफ अगस्त को इस तरीके से सेलिब्रेट करना चाह रहे हो तो अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर अगर इसके जस्ट उलट अगर आपने करने की कोशिश की, जहाँ पर हिंदू मुस्लिम डिवाइड को और ज़्यादा गैप में कन्वर्ट करने की कोशिश की, तो फिर बाद में आप तैयार रहो कि आने वाले टाइम पे, आने वाले टाइम पे जिस तरीके से फोर्टीन ऑफ अगस्त 1947 में इंडिया डिवाइड हुआ, तो हो सकता है कि ये जो टुकड़े हैं, दो टुकड़े जो हुए थे, दो जो पार्ट्स में डिवाइड हुआ था इंडिया, बोला ऐसी चीज़ें रिपीट ना हो जाए, ये चीज़ आप इसके लिए तैयार हो जाओ। कारण कि अभी इंडिया के अंदर हम जानते हैं कितनी ज़्यादा तो एथनिसिटी रहती है, कितनी ज़्यादा लैंग्वेजेस बोली जाती है, एथनिसिटी बेसिस पे, लैंग्वेज बेसिस पे, रिलीजन बेसिस पे, या फिर आप कोई भी और सेक्शन ले लो, कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है हमारे यहाँ पर। वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी अगर कहीं पे है तो वो इंडिया में देखी जा सकती है, जो सब लोग साथ में रहते हैं। वो तो thanks to our forefathers कि उन्होंने इतना स्ट्रॉन्ग एंड इतना फ्लेक्सिबल एंड इतना कैसे ना कि अपने आप में इतना कैपेबल कॉन्स्टिट्यूशन क्रिएट किया, जिसकी वजह से आज भी हम स्टेबल हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं हमारी स्टेबिलिटी को। तो ये जो रिमेम्बरेंस डे है, इसके पीछे का जो मुद्दा है ना, उसको थोड़ा क्लियर करना ज़रूरी है। केवल आप पॉलिटिकल गेन के चक्कर में इस तरीके की एक्टिविटीज़ को कर रहे हो तो तो देखो बहुत मुश्किल हो जाएगी इंडिया के लिए, खुद के लिए ही, ठीक है। फिर आप देखो सादत हसन को यहाँ पे कोट कर रहे हैं, सादत हसन मानतो, उन्होंने ये कहा कि किस तरीके से पार्टीशन ने हमें छोड़ा था। वो वक्त ऐसा था जब हमारे देश में लोग जो थे, एक तरफ तो अंग्रेज़ों की गुलामी से छूट रहे थे, पर दूसरी तरफ दोनों कंट्रीज़ के जो लोग थे वो एक दूसरे के खिलाफ दुश्मनी को लेकर के दिमाग में एक दुश्मनी का जो था उसकी गुलामी कर रहे थे, रिलीजियस पैशन के गुलाम थे कि हाँ हमारा धर्म सुपीरियर है, साथ में एनिमल इंस्टिंक्ट कि मेरे हिस्से में कितना कितना भाग आ रहा है, बड़ा आ रहा है या छोटा आ रहा है, तो वो उसकी गुलामी थी। और बारबैरिटी दैट मीन्स ब्रुटैलिटी के गुलाम थे उस टाइम पे। तो बोले ये चीज़ें है ना, ये चीज़ें हमें करेक्ट करने की ज़रूरत है। और ये अगर कंटिन्यू किया, आज चौहत्तर साल हो गए हमें इंडिपेंडेंट हुए, और इन चीज़ों को हम अगर कंटिन्यू करते रहेंगे तो देश को ही नुकसान होगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर एथनिसिटी, रिलीजियस, लैंग्वेज, कल्चर, इनके बेसिस पे कोई डाइवर्सिटी की कमी नहीं है। और ऐसा ही चलता रहा तो पार्टीशन जो 1947 में हुआ उसका रिपीटेशन होने में टाइम नहीं लगेगा। तो आपके इसके पीछे की सोच क्या है वो क्लियर होनी ज़रूरी है, ठीक है। बस यही चीज़ मेन बताई जा रही है इस पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे के ऑब्जर्वेशन को लेकर के, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट, अनग्रेसफुल रिट्रीट। इसमें देखो यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन ने कल 18 मिनट का एक स्पीच दिया है, जिसने जिसमें अशरफ गनी को तो इन्होंने आड़े हाथ लिया है और साथ में अमेरिका का जो विड्रॉल है उसको जस्टिफाई करने की कोशिश की है। तो यहाँ पर एडिटर है ना, वो अमेरिका को आड़े हाथ ले रहे हैं कि भाई 20 साल तक आपने वहाँ पर रूल किया और आप अचानक से वहाँ से भाग गए, और ये कहते हुए कि हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है पैसों का, तो ये तो केवल और केवल सेल्फ इंटरेस्ट है। ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई कि अमेरिका केवल और केवल अपने खुद के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए दूसरे किसी भी देश को बर्बाद कर सकता है अच्छे से, ठीक है। एक वो टाइम था जब तालिबान का रूल चल रहा था और उसके बाद में अलकायदा बेस्ड अटैक हुआ यूएसए पे, तब जाकर के यूएसए ने वॉर ऑन टेरर करके इंटरवेंशन करनी शुरू की थी काबुल में। तब से लेकर अब तक 20 साल हो चुके हैं। उन 20 सालों में अमेरिका का एक चीज़ तो क्लियर आ गई थी कि हमें टेररिस्ट अटैक्स को रोकना है कि कैसे भी करके अमेरिका के ऊपर टेररिस्ट अटैक ना हो, ठीक है। पर उसके साथ साथ में अमेरिका ने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स भी तो वहाँ पर फेंके ना, जिसकी वजह से वहाँ पर इलेक्शन कंडक्ट करवाना, वहाँ के लोगों को एम्पावर करना, वेस्टर्न सोसाइटी का टेस्ट देना उनको, तो उन चीज़ों को लेकर के वहाँ पर कोशिश ये थी अमेरिका की कि क्यों ना नेशन बिल्डिंग को भी हम प्रमोट करें अफगानिस्तान में। पर ये बातें सारी की सारी क्या हो गई, बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी हैं। अब केवल और केवल एक बात रह गई है, वो है कि अमेरिका अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए यूएस अफगानिस्तान में इंटरवीन करने आया था और उसका सेल्फ इंटरेस्ट कंप्लीट हो गया, तो अब वो विड्रॉ करके चला गया। और उसमें भी जिस कंट्री को बिल्ड करने की बात अमेरिका करता था उसी कंट्री को बिल्कुल अधर झूल में छोड़ दिया और उन्हीं लोगों के हाथ में छोड़ गया जिन लोगों से अमेरिका ने छुड़वाने की बात की थी अफगानिस्तान को, वो है तालिबान। अब देखो अमेरिका ने तो अपनी तरफ से कर दिया जो कुछ भी करना था, अब सवाल आ जाता है इंडिया क्या करेगा। तो देखो इंडिया में, इंडिया ने तालिबान के साथ में अपनी एंगेजमेंट्स रखी नहीं, क्योंकि जो मुजाहिदीन्स थे इनका यूज़ पाकिस्तान हमेशा से इंडिया के खिलाफ में करता रहा है रिलीजन के नाम के ऊपर।
कश्मीर मुद्दे के नाम के ऊपर टेररिस्ट अटैक होते रहते हैं। तो इंडिया ने तालिबान के साथ में इन मुजाहिदीन वाले कॉन्सेप्ट के चलते ही एंगेजमेंट नहीं रखी, और एंगेजमेंट भी रखी तो इंडिया ने किसके साथ रखी, केवल और केवल वहाँ की जो रिपब्लिक गवर्नमेंट थी, चाहे पहले हामिद करजई प्रेसिडेंट हुआ करते थे, फिर उसके बाद में अशरफ गनी बने, तो भी इंडिया ने अपनी एंगेजमेंट कंटिन्यू रखी। वजह क्या थी, क्योंकि अमेरिका वहाँ पर प्रेजेंट था और लग रहा था कि अफगानिस्तान जो है वो एक रिपब्लिक कंट्री के तौर पे कंटिन्यू करेगा, मतलब वहाँ के लोगों की वेलफेयर ध्यान में रख करके कंटिन्यूटी बनी रहेगी। एक वो टाइम था जब सोवियत यूनियन कॉलेप्स हुआ था ना, तब इंडिया एकदम बेसहारा महसूस कर रहा था। ठीक है, कहाँ पे अभी हम कंटेक्स्ट हमारा अफगानिस्तान पर्टिकुलर, क्योंकि उस टाइम पे सोवियत इरा के, कोल्ड वॉर इरा के टाइम पे हमारे रिलेशन यूएसए की कंपैरिजन में सोवियत से ज़्यादा अच्छे थे। पर वही बात है, यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो गया और रही सही में 1989 में विड्रॉ कर गया था यूएसएसआर अफगानिस्तान से। उस टाइम पर इंडिया बिल्कुल हेल्पलेस हो गया था और तालिबान का रूल आना शुरू हो गया था वहाँ पर। पाकिस्तान की पकड़ अच्छी बन गई थी अफगानिस्तान पर। फिर वो तो चलो ठीक है कि टेररिस्ट अटैक के बाद में यूएसए ने जैसे इंटरवीन किया तो वहाँ पर कंट्री को रिकॉन्स्टिट्यूट करने की कोशिश की, तो इंडिया ने अपनी डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट शुरू की थी फिर। पर वही चीज़ है, अब तो तालिबान दोबारा आ गया, तो अब इंडिया की जीरो डिप्लोमेटिक प्रेजेंस है। अभी इंडिया अगर बात भी करना चाहे ना ता, तालिबान ये काबुल से, तो किससे करेगा, कोई नहीं है वहाँ पर रिस्पॉन्सिबल इंडिविजुअल जिसके साथ इंडिया कर सके। इंडिया के अलावा जो दूसरे और स्टेक होल्डर्स हैं, जिनमें चाइना, पाकिस्तान और रशिया, इन तीनों की बात कर लो, तीनों के तीनों एक तरीके से इंडिया को मोर और लेस अफगानिस्तान के मुद्दे पे इग्नोर कर रहे हैं, क्योंकि रशिया ने भी मॉस्को टॉक्स बहुत सारी कंडक्ट कराई है तालिबान और वहाँ की सरकार के बीच में, पर वही चीज़ वहाँ पर इंडिया को इन्वाइट नहीं किया गया। इवन यूएसए ने भी इन्वाइट नहीं किया था जब डोनाल्ड ट्रंप थे, फिर उसके बाद में जो बाइडन आए ना, तब जाकर के इन्होंने फिर बाद में इंडिया को इन्वाइट किया। वो ट्रोइका टॉक्स टॉक्स की बात हमने की ना, ट्रोइका, ठीक है, ट्रोइका प्लस, जिसमें चाइना, पाकिस्तान, चाइना, पाकिस्तान, रशिया और यूएसए, जिसमें फिर इंडिया को इनवाइट किया गया बातचीत करने के लिए पहली बार। तो ये वेलकमिंग था, पर वही चीज़ है, विड्रॉल के बाद में तालिबान ने जिस स्पीड से जिस स्पीड से काबुल को ग्रैब किया है वो अनप्रेसिडेंटेड है, किसी ने नहीं सोचा था ये। अब ओवरऑल बात ऐसी है, देखो रीजन में कोई भी प्रॉब्लम आती है, जैसे अफगानिस्तान अगर अनस्टेबल होता है ना, तो उसका असर इंडिया को देखना पड़ेगा। और इंडिया इस चीज़ के लिए क्या कर सकता है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एक रोटेशनल बेसिस के ऊपर देखो प्रेसिडेंट अभी चल रहा है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर चल रहा है, प्रिजाइडिंग मेंबर के तौर पे काम कर रहा है अगस्त अगस्त में। तो अभी जो दूसरे स्टेक होल्डर्स है, चाहे वेस्टर्न कंट्रीज हो, चाहे यूएसए हो या फिर कोई और कंट्रीज हो, जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के नाम पे ही चाहे अफगानिस्तान को, अफगानिस्तान में तालिबान रूल को अगर काउंटर करने की कोशिश करे, तो वहाँ पर इंडिया को अपनी कोशिशें करनी चाहिए। तो फिलहाल तो देखो डायरेक्ट कोई अप्रोच है नहीं। साउथ ब्लॉक का मतलब हो गया हमारे जो डिप्लोमेट्स बैठते हैं, मेन लीडर्स बैठते हैं।
पिछली बार तो क्या था, तालिबान में नॉर्दर्न अलायंस हुआ करता था जो सीधा चैलेंज कर रहा था किसको, तालिबान को। अब तो वो भी नहीं है, ठीक है, और पकड़ वहाँ पर सीधी पाकिस्तान की बन चुकी है। तो जिस तरीके से सोवियत यूनियन के एंड के टाइम पे हमने जो चैलेंजेस देखे थे ना, एग्जैक्टली वही चीज़ें अब हमारे पास में फिर से दिखाई दे रही है। ये एक तरीके से इंडिया की फॉरेन पॉलिसी का टेस्ट है। अब देखते हैं इंडिया किस तरीके से स्टैंड करता है, ठीक है। अब आप एक तरीके से आप कमेंट बॉक्स में बताओ मुझे, सजेशंस दो इंडिया को क्या करना चाहिए। एक प्रोडक्टिव, एक कह सकते हैं ना कि एक हेल्दी डिबेट शुरू करो, कमेंट बॉक्स में बताओ आप मुझे, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है the tremors from Kabul. Article को लिखा है सुजन और आर चिनॉय ने। वही चीज़ें रिपीट हो रही है। तालिबान उन्नीस सौ छियानवे में जिस स्पीड से आया था ना, उसके कंपैरिजन में अब की बार जो स्पीड रही है तालिबान की ग्रैब करने की अफ़गानिस्तान को, वो काबिल तारीफ़ है। मतलब आप अनप्रेसिडेंटेड मैनर में समझो। इसके पीछे पाकिस्तान का जो स्टैब्लिशमेंट था उसका कोलैप्स हो जाना, पाकिस्तानी अफगानी सॉरी अफ़गानिस्तान का जो स्टैब्लिशमेंट था, सरकार थी, उसका कोलैप्स होना, और साथ में अफ़गानिस्तान की सरकार वो मिलिट्री थी उसका सरेंडर कर देना, ये चीज़ें थी। अभी तक आप देखो कि इमेजेस ऐसी कुछ आ रही हैं कि यूएसए के ट्रूप्स को विड्रॉ करने के लिए वहाँ पर यूएसए का एयरफोर्स का प्लेन जैसे ही टेक ऑफ करता है तो उसके पीछे लोग भाग रहे हैं, इसलिए कि भाई हमें यहाँ से निकाल लो, नहीं ये तालिबान वाले लोग हमें मार देंगे। ये वो लोग हैं जिन लोगों ने लिबरल डेमोक्रेसी का टेस्ट लिया है, ये वो लोग हैं जिन्होंने यूएसए को सपोर्ट किया है, ये वो लोग हैं जिन्होंने जो हामिद करजई और साथ में अशरफ गनी की सरकार को, मतलब गवर्नमेंट ऑफ अफगानिस्तान को अपनी तरफ से कॉपरेशन प्रोवाइड किया। इन लोगों की ज़िंदगी अब चैलेंज में है क्योंकि तालिबान अब इनको सबसे पहले टारगेट टारगेट करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं ना, करेक्ट जब तक नहीं होंगी तब तक फिर बाद में ये तालिबान का रूल अब हमेशा के लिए एक चैलेंज बना रहेगा। अब करेक्ट होने के चांसेस तो देखो वैसे भी नहीं है, राइट। इसके अलावा नाइन इलेवन अटैक जो हुआ था उसमें मेन जो था वो कौन था, ओसामा बिन लादेन, अलकायदा का लीडर। अब अलकायदा को तो ख़त्म करने की पूरी कोशिश की और तालिबान को भी सप्रेस किया यूएसए ने। ओसामा बिन लादेन को भी दो हज़ार ग्यारह में पाकिस्तान के एबटाबाद में मार दिया था। तो ये सारी चीज़ें अमेरिका ने कर दी थी कि हम टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए आ रहे हैं। पर उसके बाद में जो यूएसए के लगातार चार प्रेसिडेंट आए, उन्होंने लगातार एक ही चीज़ है कि चार प्रेसिडेंट के नाम अगर बोलें, जॉर्ज डब्ल्यू बुश, फिर ओबामा और फिर उसके बाद में डोनाल्ड ट्रंप, और अभी आप देख सकते हो ये बैक टू बैक आ रहे हैं, ठीक है। और अभी आप जो बाइडन देख सकते हो। इसमें मेन था कि कैसे भी करके अब शुरुआत तो यही थी कि टेररिज्म को ख़त्म किया जाए, काउंटर टेररिज्म, काउंटर इंसर्जेंसी, ये दो मेन टारगेट हुआ करते थे यूएसए के, दो मेन मिशन थे। अब वहाँ पर तालिबान डिक्लाइन कर गया, पर सवाल ये था कि अब तालिबान डिक्लाइन कर गया, अब अफगानिस्तान को स्टेबलाइज किया जाए तो वहाँ पर सरकार बनाई जाए, इलेक्शन करवाए जाए, वो सारी चीज़ें करने के लिए अमेरिका ने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर वहाँ पर खर्च कर दिए। पर सवाल ये है कि अभी तक भी वहाँ पर कोई आउटकम नहीं मिला। इसी अमेरिका ने ट्रिलियंस फेंके हैं तो इंडिया ने बिलियंस ऑफ डॉलर वहाँ पर फेंक दिए हैं।
अब देखो सवाल ये आ जाता है कि चाइना ना, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज उभर के आ रहा है यूएसए के लिए। अब जब 2001 की बात करें तो उस टाइम पे तो यूएसए की हेजेमनी थी भाई, उस टाइम पर तो यूएसए वर्ल्ड का इकलौता पुलिस बन करके घूम रहा था, ठीक है, अकेला दादा। अब क्या है, चाइना चैलेंज करने लग गया है। तो अब अफगानिस्तान में ज़्यादा पैसा लगाना यूएसए के लिए बेनिफिशियल नहीं रहा, तो ऐसे में अब यूएसए ने अपने ट्रूप्स को विड्रॉ कर लिया और मेन अब फोकस रहेगा इंडो पैसिफिक रीजन, जहां पर चाइना अपनी इमरजेंस या अपनी दादागिरी लगा रहा है। और जिसके आप देखो लेटेस्ट एग्जांपल देख सकते हो साउथ और ईस्ट चाइना सी वाले एरिया में, और साथ साथ में ताइवान को लगातार धमकियां देते रहना, उस पर प्रेशर बनाए रखना। तो अब अफगानिस्तान इतना ज़्यादा आउटकम वाला चीज़ नहीं रह गया है यूएसए के लिए जितना कि इंडो पैसिफिक रीजन रह गया है। चाइना देखो तालिबान के लीडर्स के साथ में बातचीत कर रहा है, क्योंकि चाइना को ये लगता है कि अगर तालिबान थोड़ा बहुत भी उइगुर मुस्लिम्स को अगर थोड़ा बहुत भी एग्रेस सपोर्ट करना शुरू कर देगा तो चाइना के लिए डोमेस्टिक इश्यूज बनना शुरू हो जाएंगे। तो एक तो ये, दूसरा चाइना अपनी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की जो ब्रांच है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, उसको अफगानिस्तान में भी एक्सपेंड करना चाहता है। और उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए तालिबान भी एंटरटेन कर रहा है चाइना को कि कैसे भी करके हमारे यहाँ पर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी लाने के लिए चाइना के साथ में एंगेजमेंट किया जाए, राइट। तो इस तरीके से एक इक्वेशन बन रही है जिसमें चाइना और तालिबान के बीच में अच्छे खासे एंगेजमेंट्स अभी देखने को मिल रहे हैं, बातचीत हो रही है, दोनों को विन विन सिचुएशन देखने को मिल रही है। अब सवाल यह आ जाता है कि यहाँ पर ये चाइना और पाकिस्तान दोनों मिलकर के, अगर चाइना पाकिस्तान दोनों मिलकर के अब अफगानिस्तान में तालिबान के साथ एंगेजमेंट अपनी कंटिन्यू करते हैं तो इसकी सिचुए इस सिचुएशन का फ़ायदा देखो इन तीनों को मिलेगा, पर इंडिया के लिए चैलेंजिंग होगा, इसमें डाउट नहीं है। देखो जब 1996 में सऊदी ये तालिबान का रूल आया था ना, तो सऊदी अरब, यूएई और पाकिस्तान तीन ऐसे कंट्रीज थे जिन्होंने बहुत जल्दी से Islamic Emirates of Afghanistan, that means Taliban 1.0, इसको बहुत जल्दी एक्सेप्ट किया था। और अभी देखो जैसे ही यूएसए के ट्रूप्स विड्रॉ करके निकले हैं तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने क्या बोला है कि अफगानिस्तान ने अपनी बेड़ियां, जो गुलामी की बेड़ियां थी, वो तोड़ दी। अब आप देखो इस चीज़ में सीधा क्या बोलना चाह रहा है कि मतलब अफगानिस्तान जो है वो गुलाम था यूएसए का, ठीक है। साथ में आप देख सकते हो कि इंडिया भी अपनी तरफ से कमी तो नहीं छोड़ रहा है, ये तो अफगान पाकिस्तान के स्टेटमेंट हो गए। इंडिया ने भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में सिक्सटीन ऑफ अगस्त को एक रेजोल्यूशन पारित करने की कोशिश की है, बातचीत करने की कोशिश की है, जिसमें ये प्रोविज़न थे कि कैसे भी करके नई जो सरकार बने कहाँ पे अफगानिस्तान में, वो यूनाइटेड हो, इंक्लूसिव हो, रिप्रेजेंटेटिव हो, दैट मीन्स वहाँ के लोगों को रिप्रेजेंट करने वाली हो। पर वही चीज़ है कि क्या वाकई में ऐसा होगा?
डाउट है। तालिबान क्या परफॉर्म करता है वो देखने वाली बात है। इसके अलावा विमेन इन गवर्नेंस, औरतों के क्या हाल होंगे वो अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। ह्यूमन राइट्स का वायलेशन अगर होता है या इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉज का अगर वायलेशन वहाँ पर होता है तो इंडिया ने अपनी तरफ से इस चीज़ को एक तरीके से यूटिलाइज करने की पूरी कोशिश की है और इंडिया इसी चीज़ को यूटिलाइज करेगा। इसके अलावा कोई ऑप्शन रह नहीं जाता है कि ह्यूमन राइट्स का वायलेशन या ह्यूमैनिटेरियन अगर वहाँ पर क्राइसिस आता है तो तालिबान को काउंटर करने के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इंडिया देखो 2022 तक एंड तक मेंबर बना रहेगा। दो साल की मेंबरशिप मिली है 1 जनवरी 2021 से लेकर के थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 तक। तो उसमें अभी तो अगस्त अगस्त में तो इंडिया देखो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है, ठीक है। पर दूसरी तरफ आप देखो कि तालिबान ने अपनी तरफ से जो कमिटमेंट्स दिए हैं, जो ये कह के अभी वहाँ पर पावर ग्रैब की है कि कैसे भी करके हम शांति से पावर ट्रांजिशन को देखेंगे, पर जो उन्होंने वर्ड्स बोले हैं क्या वो उन्होंने एक्चुअल में अपने एक्शंस में देखने को मिला है? तो एक तो डाउट सबसे बड़ा ये आ जाता है कि तालिबान जो बोलता है वो चीज़ करता नहीं है। ओके, तो ये चीज़ बड़ी क्लियर होनी चाहिए। इस इन चीज़ों को लेकर के तालिबान की अकाउंटेबिलिटी एक तो फिक्स की जा सकती है जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उनके द्वारा। इसके अलावा आप देख सकते हो कि कोई भी कंट्री में अगर मान लो कि कोई दूसरा देश है, जैसे यहाँ पर तालिबान की हम बात करें तो तालिबान ने अटैक करके और अपनी पावर तो पकड़ ली, मतलब वहाँ पर पावरफुल तो बन गया, पर सवाल यह है गवर्निंग जब आप करते हो ना किसी भी देश के अंदर सरकार अगर चलानी होती है तो वहाँ पर आपको लोगों का कॉन्फिडेंस तो जीतना ही पड़ेगा, है कि नहीं? मतलब पावर तो ग्रैब कर सकते हो आप बंदूक की नोक पे अपनी पावर के बेसिस पे, बट जब गवर्नेंस की बात आती है तब आपको लोगों का कॉपरेशन चाहिए, नहीं तो आप फिर गवर्न किसको कर रहे हो ये बता दो फिर, है कि नहीं? तो ये चीज़ें क्या है, दोनों चीज़ों में एक डिफरेंस आ गया और यही चीज़ तालिबान का एक चैलेंज है कि जिस तरीके से उन्हें उन्होंने वायलेंस का यूज़ करके पावर ग्रैब किया है, उसी तरीके से क्या वहाँ पर गवर्नेंस कंटिन्यू करेगा। तो ये वहाँ पर तालिबान की एक टेस्टिंग है। ग्लोबल कम्युनिटी के जितने भी मेंबर्स हैं, जो मेन मेंबर्स हैं, वो इन चीज़ों पर ध्यान रखते हुए तालिबान की अकाउंटेबिलिटी फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो कम्युनिकेशन नेटवर्क है या जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है, हॉस्पिटल्स है, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर यूएस हो गया, इंडिया हो गया या दूसरे जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया है अफगानिस्तान में डेवलपमेंट के नाम पर, उन लोगों, उन कंट्रीज़ के द्वारा ये जो डेवलपमेंट किया है, इस डेवलपमेंट को क्या तालिबान कंटिन्यू कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, ये एक मेजर चैलेंज भी है वहाँ पर। साथ में कम्युनिटी को साथ में लेकर के चलना, क्योंकि अफगानिस्तान भी मल्टी एथनिसिटी कंट्री है, वहाँ पर बहुत सारे डाइवर्सिटी देखी जाती है, ठीक है। इसके अलावा अफगानिस्तान में security implication point of view से देखें तो इंडिया के लिए जो चैलेंजेस हैं वो कम नहीं है, क्योंकि अगर कुछ भी प्रॉब्लम अफगानिस्तान में होती है तो उसका असर साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट में ऐसे कैसे देखने को मिलता है। और पाकिस्तान हमेशा से अपनी जो एक गलत सोच है या जो मैलिशियस अप्रोच है इसका यूज़ करता रहा है और टेररिज्म को हमेशा से एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ स्टेट पॉलिसी मानता रहा है। मतलब वही बात, bad terrorism good terrorism. Bad terrorism Pakistan के लिए वो है जो पाकिस्तान में ही नुकसान पहुंचाए, और गुड टेररिज्म पाकिस्तान के लिए वो है जो इंडिया को नुकसान पहुंचाए या फिर पाकिस्तान के दुश्मन देशों को नुकसान पहुंचाए। तो टेररिज्म को भी वो अलग अलग अपने हिसाब से डिफाइन करता है। ओके, और टेररिज्म को हमेशा से एक स्टेट पॉलिसी का इंस्ट्रूमेंट के तौर पे यूज़ किया है। अभी तक स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या फिर आप देखो अफगानिस्तान का जो डायस्पोरा इंडिया में रहता है उनकी बात करें तो कल का एक स्टेटमेंट बताता हूँ मैं आपको। एक तो खान अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है, जो फ्रंटियर गांधी के नाम से जिनको हम जानते थे, उनकी पोती वो अभी कोलकाता में रह रही है। तो उन्होंने ये कहा कि जो पख्तून्स हैं, पठान्स हैं, बोले उनको बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है और वहाँ पर उन लोगों का फ़ोन आ रहा है बोले मेरे पास में कि हमें कैसे भी बचाओ। तो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट से इनसे बातचीत की जा रही है उनके द्वारा, ठीक है। जिन अब आप देखो कि किस तरीके से जो हमारे इंडिपेंडेंस में जिन्होंने पार्टिसिपेशन लिया था बढ़ चढ़ करके, नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस के जो लोग थे उन लोगों उन लोगों को प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा आप देखो जो स्टूडेंट्स थे, जैसे आईआईटी बॉम्बे का कल के कल केस आया था कि आईआईटी बॉम्बे में जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं या फिर जिनका एनरोलमेंट हो गया, उन लोगों ने मैसेज किया है आईआईटी बॉम्बे के एडमिनिस्ट्रेशन को कि आप हमें कैसे भी करके अफगानिस्तान से निकलवाओ और इंडिया में पहुंचाओ। तो ऐसे लगभग 2500 से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं जो एजुकेशनल या वोकेशनल इंस्टीट्यूशन में इंडिया के इंडिया में आकर के अपनी एजुकेशन कंप्लीट करना चाहते हैं, अपनी स्कॉलरशिप को एक्सटेंड करना चाहते हैं, उनके लिए भी एक अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए। अब ये चीज़ तो देखो ज़रूरी भी है, क्योंकि हमने हमारा कमिटमेंट जो किया है वो क्या है कि अफगानिस्तान के लोगों की वेलफेयर तो इंश्योर होनी ही चाहिए। ओके, तो ऐसे में अफगानिस्तान हमारा एक क्लोज नेबर है, इसमें डाउट नहीं है। जितना स्टेबल, जितना सिक्योर और जितना डेवलप डेवलप्ड अफगानिस्तान होगा उतना ही इंडिया को फ़ायदा होगा। इस चीज़ के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जैसे प्लेटफॉर्म को इंडिया यूज़ कर सकता है, क्योंकि इंडिया अभी 2022 एंड तक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पे काम करेगा। ठीक है, तो ऐसे में देखो प्लेटफॉर्म्स तो बहुत हैं, और आज के टाइम पे इंडिया की जितनी पकड़ है उतनी 1996 के टाइम पे नहीं हुआ करती थी। तो ये डिफरेंस भी हम देख सकते हैं ग्लोबल कम्युनिटी में इंडिया का स्टैंड। आज इंडिया को रिकॉग्नाइज किया जाता है, ऐसी बात नहीं है। जी जी सेवन की मीटिंग्स में बैक टू बैक इंडिया को इन्वाइट किया जाता है, ठीक है, और कहीं पर भी एंगेज हो, क्वाड हो, आज क्वाड में इंडिया अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, तो उस केस में इंडिया भी तो अपने तीन काउंटर पार्ट्स को बोल सकता है ना, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया को, तो देखने वाली बात यह है कि सिचुएशन क्या इमर्ज होके आती है, कहाँ पर इंटरेस्ट कन्वर्ज होते हैं इन सभी मेंबर्स के, जिस जिससे कि ये अफगानिस्तान में जो नया रिजीम शुरू हो रहा है इसकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सके इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे। ठीक है, तो Discussion में देखो यही था मेन मेन, ये अफगानिस्तान वाला मुद्दा भी बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है, तो आज फिर से हमने डिस्कस कर लिया, कुछ एक दो पॉइंट नए थे वो भी देखे। चलिए Discussion में इतना ही है, थैंक यू।